जय माता दी। मेरे यूट्यूब चैनल sapno ka sach में आपका स्वागत है। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करती हूँ सब बहुत ही अच्छे होंगे और माता रानी का प्यार आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे। आज बात करेंगे कि सपने में गेहूं धान क्यों दिखाई देते हैं, क्यों हमें इस तरह के सपने आते हैं। दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, कोई भी सपना अगर आप एक से अधिक बार देखते हो तो उस सपने को बिल्कुल भी अनदेखा मत करें, क्योंकि वह सपना आपको भविष्य के लिए संकेत देने आता है। कहीं ना कहीं वह सपना आपको भविष्य के लिए कुछ बताना चाहता है, तो उस सपने के सही अर्थ को समझे। अगर कोई व्यक्ति सपने में गेहूं देखता है, मतलब पक गए हैं गेहूं, पके हुए गेहूं देखता है खेत में या कहीं ढेर, तो ये सपना बहुत ही शुभ होता है। इस तरह का सपना संकेत देता है कि आप अगर किसी काम में परेशान हो रहे थे या किसी काम में काफ़ी टाइम से संघर्ष कर रहे थे और आपको सफलता नहीं मिल रही थी उस काम में, मतलब जिस काम को अगर आप कर रहे थे या करने की सोच रहे थे उसमें आपको कुछ इम्प्रूव या सफलता कुछ भी ऐसा परिणाम नहीं मिल रहा था, तो ये सपना संकेत देता है कि आपकी जो मेहनत है वह रंग लाएगी या रंग लाने वाली है। अब आपका जो संघर्ष है वह समाप्त हो चुका है, आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा होगा, आपकी मेहनत रंग लाएगी और आपको अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में गेहूं के धान वो गेहूं देखता है, लेकिन मतलब कच्ची फसल देखता है, वो पूरी तरह पक्की नहीं है, हरी भरी है, तो यह सपना संकेत देता है कि आप बिल्कुल भी निराश मत होइए। आप जो भी काम करेंगे आपको उसमें अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। इसलिए अगर आप किसी भी काम को करते हो, चाहे आपकी नौकरी है, शादी है, कोई भी काम हो, किसी भी काम को, कोई भी काम करने की सोच रहे हो आप, चाहे संतान प्राप्ति, चाहे विवाह और चाहे व्यवसाय से जुड़ा हुआ, तो ये सपना संकेत देता है कि आपको निश्चित रूप से उसमें सफलता मिलनी ही है। अगर आपने हरे मतलब गेहूं की खेती देखी है, हरे भरे खेत गेहूं के देखे हैं, तो बहुत ही शुभ सपना होता है ये। लेकिन सूखी हुई बंजर भूमि सपने में देखना अच्छा नहीं होता है दोस्तों। मैं आपको कई बार कह भी चुकी हूँ उस चीज़ के लिए, ऐसे सपने अच्छे नहीं होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको जानकारी पसंद आए। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।